आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। हम लोग पढ़ रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री का ज़बरदस्त टॉपिक। और वो टॉपिक क्या है? सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा बंगाल के सारे गवर्नर जनरल जितने भी थे, दस थे, दसों का एक शॉर्टेस्ट तरीका पढ़ा पिछली वीडियो में। उसके बाद फिर हम लोगों ने क्या पढ़ा, भारत के जितने गवर्नर जनरल थे सबका शॉर्टेस्ट वीडियो। और आज हम लोग पढ़ेंगे शॉर्टेस्ट ट्रिक किस चीज़ की, भारत के सारे वायसराय की। तो आपकी जो सबसे बड़ी समस्या थी मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया में कि सर मुझे याद नहीं होता गवर्नर जनरल, आज के बाद वो समस्या एकदम ख़त्म हो जाएगी क्योंकि ये तीसरा वीडियो है और इसके बाद गवर्नर जनरल से संबंधित कोई समस्या नहीं होगी। प्लस एक प्रश्न आपका ज़रूर सही होगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ और कोई नहीं देगा। तो चलिए शुरू करते हैं, समय बर्बाद किए बिना। हम लोग पढ़ रहे हैं शॉर्टेस्ट ट्रिक किसका, भारत के सारे वायसराय का। तो शॉर्टेस्ट ट्रिक कैसे होगी, सबसे पहले मैं ट्रिक आपको बता दूं, ध्यान से सुनिएगा। काने लेगिन, काने लेगिन, लेगिन जानते हैं जो पैर में पहना जाता है, काने लेगिन लार में बुकले पान फिरा डाउन दो गिनकर। काने लेगिन लार में बुकले पान फिरा डाउन दो गिनकर, दो मिनटों में हर फोल्डिंग को, दो मिनटों में हर फोल्डिंग को ईवा वेल लिन वॉल बटन पर। साफ साफ फिर से, काले लेगिन लार में बुकले पान फिरा डाउन दो गिनकर, दो मिनटों में हर फोल्डिंग को ईवा वेल लिन वॉल बटन कर। देख फिर से, काने लेगिन लार में बुकले पान फिरा डाउन दो गिनकर, गिन दो मिनटों में हर फोल्डिंग को ईवा वेल लिन वॉल बटन चर। साफ साफ है, टोटल बीस स्वतंत्रता के पहले और एक स्वतंत्रता के बाद और अपना भारत का आदमी कौन, ये सारे गवर्नर जनरल रहे भारत के। गवर्नर जनरल नहीं रहे, ये रहे वायसराय भारत के। तो चलिए वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। काने हो गया एक, एक का मतलब कैनिंग, काने से मतलब होता है कैनिंग, लेगिन एल्गिन, ठीक है। अब मैं आपको कितनी तेज़ी से रट के पहले बता दूं, Canning, Elgin, Lawrence, Mayo, Northbrook, Lytton, Ripon, Dufferin, Lansdowne, ठीक है। एल्गिन दो कर्जन, मिंटो दो Hardinge, Chelmsford, Reading, Irwin, Wellington, Linlithgow, Wavell, Lord Mountbatten और सबसे लास्ट में राजगोपालाचारी। ये तो एक रटा हुआ है। अब नंबरिंग के हिसाब से काने का मतलब कैनिंग, लेगिन का मतलब एल्गिन, लार का मतलब लॉरेंस, मे का मतलब मेयो, बुक का मतलब नॉर्थ बुक, ले का मतलब लिटन, पान का मतलब रिपन, पान का मतलब रिपन, ठीक है। फिरा का मतलब डफरिन, फिरा मतलब डफरिन। उसके बाद फिर लैंस डाउन, डाउन का मतलब लैंस डाउन, दो गिनकर मतलब एल्गिन दो, दो गिनकर, दो गिन, दो एल्गिन दो, कर का मतलब करजन, ठीक, ध्यान से सुनिए। लैंस डाउन, डाउन दो गिनकर, डाउन का मतलब लैंस डाउन, दो गिन का मतलब एल्गिन दो, कर का मतलब करजन। उसके बाद दो मिनटों में, मिनटों दो, हर हार्डिंग, फोर्डिंग, फोर्ड, सबसे पहले फोर्ड का मतलब चेम्सफोर्ड, फिर रीडिंग, फोर्ड इंग, चेम्सफोर्ड रीडिंग, फिर इवरिन, फिर वेलिंगटन, फिर लिनलिथगो, फिर वेवेल, फिर लॉर्ड माउंटबेटन और सबसे लास्ट में भारत के पहले अपने स्वदेशी, क्या स्वदेशी वायसराय राजगोपालाचारी। अब आप इसका सीक्वेंस मैं आपको दिखाता हूँ। आपको सबसे पहले ये रटना है अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ, उसके बाद बासठ से तिरसठ, फिर एक साल का गैप हुआ चौंसठ से लेके उनहत्तर तक। अब अधिकतर पाँच पाँच साल जोड़ेंगे, कहीं दिक्कत होगी तो छोड़ देंगे, ठीक है। उनहत्तर से बहत्तर, बहत्तर से छिहत्तर, छिहत्तर से अस्सी, अस्सी के से चौरासी, चौरासी से अट्ठासी, अट्ठासी से चौरानवे, चौरानवे से क्या हो जाएगा निन्यानवे। अब पाँच पाँच साल जोड़ते चलिएगा, अट्ठासी से चौरानवे, चौरानवे से निन्यानवे, निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पाँच से दस, दस से सोलह, सोलह से इक्कीस, इक्कीस से छब्बीस, छब्बीस से इकतीस, इकतीस से छत्तीस, छत्तीस से सीधे सीधे पहुँचे तिरालीस, यहाँ पे सात, सात साल का है, तिरालीस से सैंतालीस और सैंतालीस से क्या हो गया, देखिए तिरालीस से सैंतालीस, सैंतालीस से अड़तालीस लॉर्ड माउंटबेटन, भारत का आखिरी वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन, स्वतंत्र भारत के पहले वायसराय, स्वतंत्र भारत का पहला वायसराय माउंटबेटन और भारत का स्वदेशी अपना, अपना भारतीय गवर्नर जनरल राजगोपालाचारी। कितना शॉर्टेस्ट वीडियो है, अगर आप इस पूरे लाइन को पढ़ लेंगे ना तो आपको दिमाग ही नहीं लेना पड़ेगा, दिमाग पे लोड ही नहीं लेना पड़ेगा और विश्वास करिए एक प्रश्न आपका सही जरूर होगा। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ये थोड़ा वीडियो नहीं, ये मैंने फिर कहा ना दृष्टि वृष्टि वाले पढ़ाएं दो चार घंटा बस पढ़ाते ही रहें, पता ही ना चले, लेकिन ये बहुत स्लो, बहुत कम समय में सब कुछ ख़त्म हो जा रहा है। Thank you so much.